वेलकम टू टीचिंग गुरू तो आज की टोपिंग में हम बात करेंगे absolute mode के बारे में एक होता है हमारे पास absolute mode और एक होता है हमारे पास increment mode दो तरह के mode होते हैं ये दो तरह के mode हम कहां पर किसी part program को बनाने के लिए यूज करते हैं तो absolute mode से हम starting करेंगे तो कोई भी अगर हमने part program बनाना है तो decide करना पड़ता है programmer को कि वो काम करना किस कौन से उसमें mode में काम करना चाता है वो absolute mode में काम करना चाता है या फिर वो increment mode में काम करना चाता है अगर हम absolute mode की बात करें तो इसमें क्या होता है every vertex कि जो भी vertex होते ही है 1, 2, 3, 4 जो भी vertex coordinate है वो कहां से होंगे 0 से हमने वो start करने है यानि कि 0 इसको origin मानने है हमने देखिए इस diagram से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा ठीक है यह x-axis है यहाँ पे यह y-axis है x-axis के point यहाँ पे 00 है ठीक है यहाँ पे हमने अपना material place गरा हुआ है material रखा हुआ है ठीक है यहाँ पे आपको यह बताया हुआ है कि क्या है यहाँ पे length है 20 और यह height है 10 तो आपने यह point टोल को यह point आपने बताने है कि यह 55 point है यह 25,5 है यह 25,15 है यह 550 है जो tool होगा वो हमारा का है home position पे है तो जब वो machining करने के लिए इदर आएगा तो आपको बताना पड़ेगा उसको कि अगर आपने 55 पे आना है 25,5 पे आना है 25,15 पे आना है 5,15 पे आना है तो यह जो points है यह आपको बताने पड़ेंगे इसमें जो absolute mode होता है absolute mode में आपने याद रखने कि जो भी अपने points लेने है वो कहा से origin से लेने है 00 से तो first वाला हम इसके बात करेंगे तो जब हमारा tool आया इदर ठीक है बी point पे तो बी point पे कितना है 25,5 यह कैसे आया 25,5 तो देखी यह इसका distance है यह 5 है यह आपको बताया जाएगा यहां पे यह यहां से लेके यहां तक 5 है यहां से लेके यहां तक 5 है यह आपको given होगा ठीक है तो जब हम यहां पे पहुंचे बी पे बी पे पहुंचे तो क्या हुआ यहां पे x की value कितनी है यहांपे X से dखे 20 तो यह mention यह है और 5 यह वाला जो यह वाला distance है यहांसे यहांतक यह 5 है और यह 20 यह 25 x की value और y के value कितने यह यहांपे y की value तो यह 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 यहांसे लेकर यहां तक प्रहूंद के यह यह कितनी है origin से चलना है तो इसकी value कितनी है 25 क्योंकि देखिए यह 20 है यह वाला 20 है तो यह भी कितना होगा यह भी 20 होगा यह 20 होगा और यह 5 जो आगे बच गया ठीक है कितना आगे 25 और 5 यह 20 और यह प्लस 25 यह आगे 25 जो x की value है और y की value यह ओती है y की value उपर की तरफ तो यह कितनी है 10 तो यह हमें given है यह वाली और 5 यह यहां से लेके यहां तक यह वाला यह लिखा हुआ तो यह कितना आगे 25 15 अब हम इस तरफ जा रहे हैं ठीक है c2 d जा रहे हैं तो x axis पे कितनी value होई यहां से लेके देखिए x के value कितनी होई यहां पे d point पे हम आगर बात करें तो x के value कितनी होई यहां से लेके यहां तक यहां पर है न 10 यहां पे यह 10 है तो यह भी 10 होगा ठीक है 10 और 5 15 हम बात करें point a की तो x और y क्या है 5 5 क्योंकि यहां से लेकि इस point का 5 x की value यह वाला इस तरफ और उपर की तरफ यह 5 यह न 5 5 तो इसमें एक बात आप नयाद रखने हैं कि जो भी points लेने हैं वो origin से लेने origin यह मान के चलना है आपने वह 55 आगया है इस यहां पर अब origin यहां पर आए 25 आई आपने यहां पर 20 नहीं लिखना आपने यहां यह सुचोगे कि 20 आगे चलके कई तो यहां पर 20 लेकि 25 लिखना है आपने क्योंकि आपने origin से लेने हैं इस वाली पूजिए यह origin है ठीक है अब हम बात करते हैं increment mode के बारे में increment mode के अगर हम बात करें तो increment mode में क्या होगा जो मारा first point होगा वो हमने absolute mode से लेना है और उसके बाद क्या करना है जो first point होगा अपने absolute mode से लेना है जो बाकिये वाले point रहेंगे वो हम क्या लेंगे वो previous point से लेंगे यानि कि जो absolute mode था उसमें हम क्या कर रहे थे जो आगे वाले point थे वो 00 से ले रहे थे मगर इसमें क्या होगा फर्स्ट जो सिर्फ पहला point होगा वो अपने absolute mode से लेना है और बागी जो point होगे वो previous point से लेने है example से देख लेते हैं देखिए ये वाली diagram है ये diagram है इसमें x है और y axis है यहाँ पर भी simple y देर का है यह 5 यह 5 यह 5 यह 5 यह 20 और यह 10 यह 10 तो इसमें हम जो एक ही बात करें अगर ठीक है हम यहाँ पर b से चल रहे है तो b के जो points आगे वो कितने आएंगे 20 ठीक है एक की direction में 20 और y के direction में कितना गया जी गया ही निए तो वह आएगा 0 यानि कि 20 और 0 यहाँ पर जो b के point आएंगे 20 जीरो जो हमारा absolute mode था उसमें हमने क्या किया था x के coordinate क्या थे 25 ठीक है यानि कि यहाँ पर जो b यह इसके coordinate क्या थे 25 और 5 ठीक है क्योंकि हमने कहां पे ले रहे थे हम origin से चल रहे थे यहां से origin से चल रहे थे 0-0 से मगर इसमें एसा नहीं चलना इसमें जो previous point रहेगा उससे चलना है ठीक है हम चलें यहां पे आगए अब यहां पे जाने हमने C पे तो C पे क्या आगा X कितना move करें हम x तो move कर रही ही नहीं क्योंकि x कौन से होती है x तो ये वाली direction है इस side वाली और y वाली तो x तो इसमें move किये नहीं x तो यहाँ पर यह 0 ठीक है x तो आगे तो हम गई नहीं ना यहाँ यहाँ से उपर गई उपर क्या है y y direction move क्या हमने कितना किया 10 तो यह आएगा 0 10 ठीक है 0 positive 10 अब हमने क्या c से d जाने है जो tool हमारा c से d move करवाने है तो क्या आएगा देखिए x direction move कर रहे है y direction में तो हमने move किया नहीं क्योंकि y तो उपर है तो हमने y आएगा 0 y is 0 x कितना move किया minus 20 minus 20 क्योंकि है क्योंकि हम opposite direction में जा रहे है यहाँ पे जो इस यहाँ पे देखिए यह यह वाला कौन सा होता है यहाँ पे minus x यह positive x ठीक है अगर हम इस side जा रहे है ठीक है उपर जा रहे है तो positive y नीचे आ रहे है तो minus y तो यह कितना है यह हम क्या जा रहे है negative में जा रहे है X की तरफ तो यह आएगा minus X इस तरफ यह कितना आएगा minus 20 और 0 हम D से A की तरफ आ रहे हैं तो क्या X direction में तो हम move करी नहीं रहे हैं हम सिर्फ Y direction move कर रहे हैं यह उपर नीचे आपने यह वाद रखना है और हम ऐसे जारे हैं ho horizontal direction में जारे हैं तो हम क्या करें X ग् Basic action में जारे हैं तो हम वाई मूघ कर रहे हैं तो 2 से जब हम A पर आए तो X की वैली आही जीरो ग्योंकि X तो मूघ कि यह वर्टिकल रहे हैं और Y की कितनी आही माइनस 10 यह 10 था तो यह भी 10 होगा तो मैंने क्या है नीचे आएंगे तो माइनस का है तो माइनस 10 दो आई ओप आपको अब समझ में आ गया कि absolute mode और increment mode में क्या difference है और एक बाद याद रखने है absolute mode में कोई भी value negative नहीं आएगी जो हमने अभी करके देखा है और increment mode में जो value हमारी वो negative आ सकती है जैसे कि हमने अभी बात किया है यह अपने में नियाद रखना है कि यहाँ पे negative positive x negative y positive y तो यह था difference between absolute mode and increment mode I hope आपको अच्छे से understand हो गया हो thank you video देखने के लिए